पर आपको नाम टाइप करना रहेगा। आप यहाँ पर देखिएगा, एक तरफ आपका फर्स्ट में आपको जो है इंग्लिश में आपको नाम टाइप करना रहेगा, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर देखिए हिंदी में आपको नाम टाइप करना रहेगा। हिंदी और इंग्लिश दोनों होने के बाद जन्म तारीख आपके आधार कार्ड के अकॉर्डिंग आपको सबमिट करना रहेगा। यहाँ पर इसको स्क्रॉल करके आप जो जन्म तारीख है आपकी, जैसे सन लिया पहले, इसके बाद में आपका जो है मंथ सेलेक्ट करना है। इसके बाद में जो है मंथ सेलेक्ट करने के बाद में डे सेलेक्ट करना है, ठीक है। ये मंथ सेलेक्ट हो गया। अब इसके बाद डे सेलेक्ट करना है। डे, डे सेलेक्ट करने के बाद में ये आपकी पूरी जन्म तारीख आ गई, एक बार कंफर्म कर लीजिएगा। इसके बाद में आपके जो है फादर का नाम आपको यहाँ पर इंटर करना रहेगा। फादर का नाम इंटर करने के बाद में जो है इस प्रकार से आपको फादर का नाम आपको इंटर करना है। मेल फीमेल जो भी आपका लिंग है वो आपको यहाँ सबमिट करना है। इसके बाद में आपको एड्रेस डालना है, जो आपके आधार कार्ड में लिखा है वही एड्रेस आपको यहाँ पर सबमिट करना रहेगा। जैसे जो भी नाम रहेगा आपके गांव का, गांव का नाम लिखना है आपको, या शहर का नाम है तो शहर का नाम लिखना है। इसके बाद में यहाँ पोस्ट अगर आपका कुछ लगता है तो पोस्ट आपका जो है आगे लिखना है। फिर आगे यहाँ पर देखिएगा ग्राम, नगर और इसमें वापस से आपको गांव का नाम ही डालना रहेगा, ठीक है। ये तीनों चीज़ें कंप्लीट हो जाएगी। जैसे यहाँ पर हो गया, वापस यहाँ लिखना है हमको पोस्ट, ठीक है। पोस्ट जो भी है आपकी वो पोस्ट आपको यहाँ सबमिट करनी रहेगी। इसके बाद में जो है आपका जो आगे यहाँ पर फिर से आपको आपका गांव लिखना रहेगा, ठीक है। गांव का नाम लिखने के बाद में आगे की प्रोसेस रहेगी। दोस्तों वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहें, कहीं से स्किप करेंगे तो हो सकता है आपकी प्रोफाइल गलत हो जाए। अब यहाँ पर आपको जो है पिन कोड कोड डालना है आपको। पिन कोड डालने के बाद आप यहाँ पर अगर ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो ग्रामीण पर करेंगे। यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट और ब्लॉक सेलेक्ट करने के बाद अब यहाँ पर आपको पंचायत सेलेक्ट करनी है। आपको जो भी आपकी पंचायत लगती है वो पंचायत सेलेक्ट करने के बाद आपका गांव यहाँ पर ड्रॉप डाउन में आ जाएगा। इसके बाद में आपका जो है मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको टाइप करना रहेगा। मोबाइल नंबर आपको टाइप करने के बाद में आगे लिखा रहेगा वैवाहिक की स्थिति, आपके जो है विवाह हुआ है या नहीं हुआ है। यहाँ पर आपको सिंगल अगर है तो सिंगल लिखना है, ठीक है। आप यहाँ पर देखिए जाति प्रमाण पत्र आपको यहाँ नंबर डालना है, आगे आपको जो है उसकी डेट डालनी है और आगे बढ़ाना है। जैसे आगे बढ़ाते हैं कुछ इस प्रकार की डिटेल आपके सामने आएगी। सुरक्षित करेंगे। सुरक्षित करने के बाद में हितग्राही की समग्र आईडी और परिवार की समग्र आईडी ये दोनों आपको इंटर करनी रहेगी। हितग्राही की समग्र आईडी यहाँ पर डालेंगे, जैसे नंबर हम डालते हैं उसके बाद में सामने आपको जो है परिवार की आईडी डालनी रहेगी। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए हितग्राही की समग्र आईडी हो गई है। अब इसके बाद पर, परिवार की आया समग्र आईडी डालने के बाद इसे जैसे सबमिट करते हैं कुछ इस प्रकार की डिटेल आपके सामने दिखने लगेगी। सुरक्षित जैसे करते हैं, सुरक्षित करने के बाद में जैसे इसको सुरक्षित पर क्लिक करते हैं कुछ इस प्रकार की डिटेल आएगी। यहाँ पर आपको विशेष करके ध्यान देना है, इसमें कुछ नहीं लिखना है आपको, बस यहाँ पर आपको लिखना आय। आय आपकी जो है आपके प्रमाण पत्र में दिख जाएगी, पचास हज़ार है, चालीस हज़ार है, जो भी आपके प्रमाण पत्र में लिखा हुआ है वो यहाँ आपको सबमिट करना है। इसके बाद में अब यहाँ बीच वाला ऑप्शन देखिए, यहाँ पर यहाँ आपको जो है ASHTA डालना है, या जो भी आपको जो आपका गांव है वो गांव का नाम भी डाल सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ आगे हम जैसे सबमिट करते हैं तो आगे नहीं बढ़ने देगा, कारण क्योंकि बीच में हमने कुछ छोड़ दिया है। ऊपर वाले ऑप्शन, सबसे ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, लेस देन टू वन लाख, ठीक है।
Less than to one lakh. ये करने के बाद जैसे हम इसको आगे बढ़ाएंगे, ठीक है, अब यहाँ सबमिट हो जाएगा। जैसे सबमिट पर क्लिक करते हैं सबमिट होगा। अब ये कुछ इस प्रकार का आएगा कि एक बार वेरिफिकेशन कर लीजिए, कर लिया। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, मध्य प्रदेश मूल निवासी आप कब से निवास कर रहे हैं, तो 10 साल करना है। यहाँ पर आपको जो है आपका गांव का नाम डाल दीजिए, शहर का नाम डाल दीजिए। आगे बढ़ेंगे, ये आपकी पूरी mptass की प्रोफाइल आ चुकी है। अब यहाँ पर आपको जो है अपना password आपको डालना रहेगा। दो बार आपको password इंटर करना है, सेम password होना चाहिए, अलग-अलग नहीं होना चाहिए, तभी आप जो है आगे बढ़ पाएंगे। ठीक है, यहाँ पर इसको हम कंफर्म पर क्लिक करते हैं और सबमिट पर क्लिक करेंगे। आपके सामने आपकी प्रोफाइल नंबर आ चुके हैं, ये आपकी आईडी कंप्लीट हो चुकी है। ठीक है, इसे हम किसी प्रकार से हम इसे सेव कर लीजिए या फिर इसे लिख करके रख लीजिएगा, क्योंकि ये आप कॉपी पेस्ट नहीं होता है दोस्तों। यहाँ से हमने इसे उठा करके इधर कॉपी कर लिया, वापस से पेस्ट नहीं होगा, पेस्ट नहीं होगा, इसलिए हमें इसे कॉपी करना जो है लिख करके रखना ज़रूरी है। अब यहाँ से हम इसे टाइप करना पड़ेगा। अब मैं इसे थोड़ा सा छोटा करके, ठीक है, यहाँ पर देखिए ये मैंने ऐसे कर लिया। अब यहाँ पर मैं इसे यहाँ से टाइप कर सकता हूँ। मैंने इसे टाइप करेंगे, ये सारी जो है आपकी डिटेल जो आपने अभी जो प्रोफाइल बनाई थी ये प्रोफाइल हो गई आपकी। यहाँ प्रोफाइल नंबर आपको पूरा कम्प्लीटली डालना है। इसके बाद नीचे आपको जो है आपने जो password सुनिश्चित किया था वो आपको password यहाँ पर आपको इंटर करना रहेगा। इसके बाद में जो है आपके सामने जो कैप्चा के जो कोड दिख रहा है वो आपको यहाँ सबमिट करना रहेगा। सबमिट करने के बाद देखिए आपके सामने कुछ इस प्रकार की डिटेल पूछेगा, क्या आपको आपकी जन्म तारीख में चेंज करना है, नहीं करना है हमें। यहाँ पर आधार कार्ड नंबर आपको जो है डालना रहेगा। ये केवाईसी हो रही है, ठीक है, ये केवाईसी करने के लिए आपको आधार कार्ड नंबर आपको इंटर करना रहेगा। फिर इसके बाद में यहाँ पर आपको कैप्चा कोड डालना रहेगा। कैप्चा कोड डालने के बाद यहाँ कंफर्म पे क्लिक करते हैं। आप दो मोड दिए इसमें, क्या आपके पास आधार कार्ड में मोबाइल नंबर अपडेट है, अगर अपडेट है तो आप ओटीपी ले सकते हैं, अदरवाइज़ फिंगरप्रिंट से भी हो सकता है। तो हमने यहाँ ओटीपी लिया, जैसे ओटीपी सबमिट किया है ओटीपी यहाँ पर आ, आ चुका है मोबाइल पे। ओटीपी आने के बाद में यहाँ पर आप उसे सबमिट करेंगे। ठीक है, जैसे ओटीपी आया है, ओटीपी डालने के बाद इसे हम इसे आगे बढ़ाएंगे। ये ओटीपी आ चुका है, सबमिट हो चुका है। अब ध्यान देना यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये, अब देखिए एक्सेप्शन आपका जो है सेव हो चुका है। इसके बाद में यहाँ एक बार इसे हम रिफ़्रेश कर लेंगे। रिफ़्रेश करने के बाद यहाँ गए my profile, इसके ऊपर जाने के बाद प्रिंट, ये प्रिंट के ऊपर जाने के बाद एक्सपोर्ट करेंगे पीडीएफ। पीडीएफ एक्सपोर्ट करने के बाद आपकी एक पीडीएफ आ चुकी है। जैसे डाउनलोड होगी तो पीडीएफ को इसे आप यहाँ से प्रिंट आउट ले सकते हैं। जैसे मैं ओपन करूँगा, ओपन करने के बाद देखिए ये आपकी प्रिंट आउट आ चुकी है। इसके बाद में इसे आप जैसे सेव करना चाहते हैं तो सेव कर लीजिए, अन्यथा इसे प्रिंट कर लीजिए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।